Hello dear students, welcome to AEC Plus, a digital platform of advanced engineering classes. और आप हैं इस SSC JE 2023 के मेंस के बैच में। हम डिस्कशन कर रहे हैं क्वेश्चंस जो कि हमारे पास SSC JE mains के एग्जाम में इस बार जो कि ऑब्जेक्टिव होने वाला है उसमें एक्सपेक्ट किए जा सकते हैं। क्वेश्चंस का लेवल थोड़ा सा हायर लेवल पर है with respect to any of the JEE और AE exam. तो आज का जो हमारा सेशन है उसमें हम बात करने वाले हैं एनवायरमेंटल इंजीनियरिंग से रिलेटेड क्वेश्चंस के ऊपर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सेशन को। सेशन को स्टार्ट करने से पहले एक बेसिक सी इन्फॉर्मेशन मैं आपको बता दूं कि SSC JE 2023 का जो मेंस का बैच है वो हमने AEC Plus application पर ऑलरेडी लॉन्च कर दिया है और जिसमें कि हम आपको क्वेश्चंस भी प्रैक्टिस करा रहे हैं और साथ में आपको रिवीजन भी कराया जा रहा है। हमारे पास लगभग लगभग 200 आवर्स के आपको लेक्चर के मॉड्यूल्स मिल रहे होंगे जिसमें कि आपको क्रैश कोर्स का हमारा पूरा कंटेंट जिसमें कि हम लेक्चर्स को क्विक रिवीजन कर सकें ऐसे भी लेक्चर्स प्रोवाइड किए जा रहे हैं आपको। साथ में we are practising the questions जो कि हमारे पास गेट और ईएसी लेवल तक के क्वेश्चंस हैं जो एग्जाम में एक्सपेक्ट किए जा सकते हैं। साथ ही साथ टेस्ट सीरीज आपको प्रोवाइड की जा रही है और आपको जितने भी कंटेंट आप एप्लीकेशन पर विजिट कर रहे होंगे, देख रहे होंगे, उन सब के पीडीएफ डाउनलोडेबल नोट्स आपको मिल रहे होंगे। चलिए तो let us start with this session. आप इस बैच को एनरोल कर सकते हैं AEC Plus application को विजिट करके। The batch has already started. तो आज हम सिविल इंजीनियरिंग में एनवायरमेंटल इंजीनियरिंग पर बात करने वाले हैं, जहां पर आज हमारा लेक्चर फोकस रहेगा क्वालिटी ऑफ वाटर और वाटर डिमांड के ऊपर। So let us start this session. पहला क्वेश्चन है हमारे पास, कंसिडर the following statement, जहां पर daily per capita consumption of water apparently increases with, किस चीजों के साथ इंक्रीज होगा। तो देखो ये बात आपको समझनी पड़ेगी कि वाटर डिमांड क्यों इंक्रीज करेगी, क्योंकि पानी शायद आपके पास यूज करने की कैपेबिलिटी उतनी अच्छी हो जाएगी, या पानी अच्छा होगा या आपकी कैपेबिलिटी बढ़ जाएगी या सिस्टम इतना अच्छा हो जाएगा। तो ऐसे केस में हमारे पास अगर हम बात करें कि अगर higher standard of living of people है तो हमारे पास वहां पर फ्लशिंग सिस्टम ज्यादा बेहतर क्वालिटी का होता है। The flushing system that we get is of better quality. तो इसे बेसिकली कहा जाता है पुल फ्लशिंग सिस्टम के हमारे पास अगर रेसिडेंशियल एरियाज होते हैं तो वहां पर पानी का कंजम्पशन ज्यादा होता है। तो ये बात बिल्कुल सही है। Availability of the sewerage in the system, तो अगर हमारे पास वेस्ट वाटर का डिस्पोजल, हमारे पास वेस्ट वाटर का अगर डिस्पोजल जितना बेहतर हो जाएगा जितना बेहतर हो जाएगा हम उतनी ही ज्यादा मात्रा का पानी यूज करके उसे डिस्पोज कर पाएंगे हमारे पास, तो हमें पता नहीं चल पाएगा कि हम पानी का एक्चुअली में वेस्टेज कर रहे हैं या ज्यादा बेहतर यूसेज कर रहे हैं। बट अल्टीमेटली सीवरेज सिस्टम जितना बेहतर होगा उतनी तेजी से पानी डिस्पोज होता है, तो पानी का कंजम्पशन भी ज्यादा अपने आप हो जाता है। तो this is also correct. Metered water supply, इसकी वजह से पानी की कॉस्ट लगना चालू हो जाती है, और कॉस्ट अगर लगना चालू हो जाती है तो लोगों का वेस्टेज कम हो जाता है, पानी का यूसेज कम हो जाता है। Start using the water into a lesser quantity, तो मीटर्ड वाटर सप्लाई से पर कैपिटा कंजम्पशन बढ़ेगा, ऐसा हो नहीं सकता। हमारे पास अगर हम कुछ ही ऑप्शंस को लगाकर भी आंसर चेक करने जाएंगे then also will be able to mark the answer. जहां जहां थ्री आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है, आप उस ऑप्शन को हटा सकते हो। तो A, B and C are completely remove, one, two and four. Wholesome and potable quantity quality of water. Wholesome and potable quality of water का मतलब ये होता है कि पानी की क्वालिटी पीने के योग्य बहुत अच्छी है, जिसमें कोई हमारे पास हार्मफुल एलिमेंट्स नहीं है, पानी साफ दिखाई दे रहा है, कुछ भी गंदगी नहीं है। तो अगर ऐसा पानी लोगों तक पहुंचे तो लोग ऐसे पानी को ज्यादा प्रेफर करेंगे एज कंपेयर टू उनका खुद का जो है वो बोरिंग होल का इस्तेमाल करने की बजाय। तो खुद का बोरिंग होल का इस्तेमाल करने की बजाय जो है वो पानी का कंजम्पशन वो प्रेफर करेंगे जो कि म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन के द्वारा मिल रहा है। तो ऐसे केस में हमारे पास ये वाला भी लोगों के पानी के कंजम्पशन को बढ़ाएगा। तो आंसर बन जाता है one, two and four. D is the correct answer. बात चल रही है हमारे पास इंडस्ट्रीज अलग अलग तरह की एंड यूनिट ऑफ प्रोडक्शन कि वो कैसे प्रोडक्शन कर रहे हैं। विथ लिस्ट टू हमारे पास जो कि water needed in kilo kilo kilos है हमारे पास, this is into the kilo, in kilo per unit per day, हमारे पास किलो यूनिट पर डे तो कितना होगा हमारे पास, इफ यू टॉक अबाउट, तो हमारे पास इस यूनिट को थोड़ा सा करेक्ट कर लेते हैं, किलो लीटर्स है वो हमारे पास, किलो लीटर्स है हमारे पास, kilo litres per day, kilo litres per day. तो ऐसे में हमारे पास अगर हमारे पास ऑटोमोबाइल की अगर बात की जाए, if you are talking about the automobile industry और द लेदर इंडस्ट्री और द पेपर इंडस्ट्री और द क्रूड और पेट्रोलियम एंड रिफाइनिंग रिफाइनरी इंडस्ट्री, ऐसे केस में हमारे पास क्या हो रहा होगा, जो पेपर इंडस्ट्री है ये सबसे मैक्सिमम कंजम्पशन करती है और इसी में से पेट्रोलियम रिफाइनरी जो है ये मिनिमम कंजम्पशन करती है। पेट्रोलियम के अलावा एक और होती है शुगर इंडस्ट्री, तो शुगर इंडस्ट्री भी लगभग लगभग मिनिमम क्वांटिटी ही जो है वो कंज्यूम करती है। तो पर टन ऑफ हमारे पास पेट्रोलियम, क्रूड पेट्रोलियम की रिफाइनरी पे कितना पानी लगेगा, तो लगभग लगभग हमारे पास 1 से 2 किलोलीटर के बराबर तक की क्वांटिटी। तो हमारे पास क्रूड पेट्रोलियम रिफाइनरी के लिए 1 टू 2 किलोलीटर तक की क्वांटिटी हमारे पास जो है वो यूज हो जाएगी। पेपर इंडस्ट्री सबसे ज्यादा कंजम्पशन करती है, which is equal to 200 to 400 kilolitres per ton of the quantity produced. तो हमारे पास सी के लिए ऑप्शन हो जाएगा 5 और डी के लिए हो जाएगा 1। तो सी के लिए 5 और डी के लिए 1, तो सी के लिए 5 में ये दोनों गलत हो गए तो इसे गलत कर दो। डी के लिए 1 होना चाहिए तो ये गलत हो गया तो ये भी हटा दो। आंसर होना चाहिए ए। हमारे पास ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री और लेदर इंडस्ट्री, लेदर इंडस्ट्री में पानी का कंजम्पशन हमारे पास बहुत ज्यादा नहीं होता। If you talk about the leather industry, पानी की क्वांटिटी लगभग लगभग हमारे पास 4 किलोलीटर्स पर, पर हमारे पास डे की बराबर यूज होगी फॉर पर 100 केजी ऑफ the leather produced. हमारे पास यहां पर अगर हम बात करें तो अगर यही क्वांटिटी टनेज में होती तो इसी, इसी की वैल्यू 40 के बराबर हो जाती, कंफ्यूज करने के लिए 100 केजी के रूप में दे रखा है। ऑटोमोबाइल की बात करें पर व्हीकल, तो ये हमारे पास जो है वो this would come out to be as 3 के बराबर। कितना आ जाएगा ये 40 किलोलीटर्स पर डे के बराबर हमारे पास पर व्हीकल पे पानी कंजम्पशन होगा। That is coming out to be how much? A का हो जाएगा 3, बी का हो जाएगा 2, सी का हो जाएगा 5, डी का हो जाएगा 1। A is the correct answer. ये कुछ हमारे पास बातें ध्यान रखनी है। शुगर की और पेट्रोलियम रिफाइनरी की बात करें तो ये दोनों मिनिमम क्वांटिटी यूज करती है। If you talk about the leather, तो लेदर के लिए हमारे पास टनेज में कितना आ रहा है, 40 के बराबर आ रहा है। पर 100 केजी में कितना आ रहा है, 4 के बराबर आ रहा है। तो ये बात ध्यान रखिएगा। If you talk about the fertiliser industry, इनमें भी पानी का कंजम्पशन अच्छा खासा होता है, but it is on to second number, 80 से 200 के बराबर। If you talk about the steel industry, तो स्टील इंडस्ट्री में भी अच्छे खासा हो जाता है, विच इज नियरली अबाउट हमारे पास, आप बात करके चल सकते हो, नियरली 100 से 250 तक चला जाता है, नियरली 100 से 250 तक चला जाता है। तो ये भी ध्यान रखिएगा। हमारे पास ये जो है क्वांटिटीज आपको अगर रिकॉल कर जाती है तो you will be able to solve the question very easily. अगले सवाल पर आते हैं। हमारे पास अगला क्वेश्चन है, on which of the following factors, on which of the following factors does the population growth in a town normally depends. तो नॉर्मली डिपेंड्स मतलब क्या, हमारे पास पॉपुलेशन जो है किसी भी टाउन की, वो हमारे पास बर्थ बढ़ेगा तो बर्थ के बढ़ने से पॉपुलेशन बढ़ेगी। I am very much sorry, sorry. तो बर्थ के बढ़ने से हमारे पास जो है वो पॉपुलेशन बढ़ेगी। डेथ रेट के बढ़ने से हमारे पास पॉपुलेशन जो है वो, I am really sorry.
तो हमारे पास बर्थ के बढ़ने से पॉपुलेशन जरूर बढ़ेगी हमारे पास, वहीं पर हमारे पास डेथ रेट के बढ़ने से, चलिए सो बात करते हैं दोबारा, हमारे पास पॉपुलेशन के बढ़ने की बात चल रही है, तो पॉपुलेशन ग्रोथ की बात चल रही है किसी भी टाउन में नॉर्मली किस पे डिपेंड करेगी, तो हमारे पास पॉपुलेशन का बढ़ने का रेट हो सकता है कि अगर हमारे पास बर्थ बढ़ेगी तो हो सकता है, अगर डेथ का रेट कम हो जाए, डेथ का रेट कम हो जाए तो भी पॉपुलेशन बढ़ेगी। और हमारे पास अगर हम बात करें माइग्रेशन में दो चीजें सोची जा सकती है, हमारे पास एक होता है इमिग्रेशन, तो इमिग्रेशन और एक होता है एमिग्रेशन। तो अगर एमिग्रेशन, इमिग्रेशन बढ़ेगा तो पॉपुलेशन बढ़ेगी, एमिग्रेशन घटेगा तो पॉपुलेशन बढ़ेगी। एमिग्रेशन मतलब यहां से बाहर जाने वाले और हमारे पास जो है वो इमिग्रेशन बाहर से अंदर आने वाले। तो हमारे शहर में अगर आने वाले लोग ज्यादा होंगे तो पॉपुलेशन बढ़ेगी, हमारे शहर से जाने वाले लोग ज्यादा होंगे तो हमारे पास पॉपुलेशन कम होगी, तो उसे माइग्रेशन कहा जा सकता है। तो बर्थ रेट और डेथ रेट बढ़ती है क्या? बिल्कुल बढ़ेगी। बर्थ रेट पर डिपेंड करती है, बिल्कुल करती है। माइग्रेशन पर डिपेंड करेगी, बिल्कुल करेगी। प्रोबेबिलिस्टिक ग्रोथ, प्रोबेबिलिस्टिक ग्रोथ हमारे पास जो है ये प्रोबेबिलिटी है, तो प्रोबेबिलिटी पर हम कभी भी कमेंट नहीं कर सकते कि हमारे पास क्या होगा। और लॉजिस्टिक ग्रोथ, लॉजिस्टिक ग्रोथ का हमारे पास जो है वो कोई रिलेशनशिप नहीं है, ये एक्चुअली में हमारे पास जो है वो रिप्रेजेंटेशन है। ये क्या है हमारे पास? रिप्रेजेंटेशन है। किसी भी एरिया की घटती, घटती और बढ़ती पॉपुलेशन को दिखाने का तरीका जो है वो रिप्रेजेंटेशन है। तो ये दोनों पर हमारे पास निर्भर नहीं करेगा। कैसी पॉपुलेशन बढ़ती है घटती है उसको दिखाने का तरीका है ये। तो हमारे पास यहां पर आंसर क्या हो जाएगा? Only one and two, B is the correct answer. अगले क्वेश्चन पर आते हैं। Another question that we have, for water supply to a medium town. तो जब मीडियम टाउन की बात चल रही है तो पॉपुलेशन हमारे पास नियरली हम पचास हजार से एक लाख तक इमेजिन करेंगे, पचास हजार से एक लाख तक पॉपुलेशन को इमेजिन करेंगे। What is the daily variation factor? तो देखो जो डेली वेरिएशन फैक्टर होता है हमारे पास, जो डेली वेरिएशन फैक्टर होता है हमारे पास, this is going to be equal to, हमारे पास निकल कर आता है लगभग लगभग 2.5 के बराबर from from Goodricke formula. Goodricke formula से ये 2.5 के बराबर आता है। वहीं पर हमारे पास जो है इफ यू टॉक अबाउट, हमारे पास यही फैक्टर निकल कर आता है 2.7 के बराबर फ्रॉम कन्वर्जन। कहां के कन्वर्जन से? मैक्सिमम डेली डिमांड से हम आवरली डिमांड पर आएंगे, तो वहां पर हमारे पास जो है हम बात करें, अच्छा ठीक है, मैं डेली वेरिएशन फैक्टर को 2.5 नहीं, मैं बता रहा हूं आपको जो है आवरली फैक्टर, तो ये तो गलत हो जाएगा जो मैंने बताया आपको। ये हमारे पास जो है अगर डेली वेरिएशन फैक्टर की बात करें तो अकॉर्डिंग टू गुडरिक फॉर्मूला ये निकल कर आता है 1.8 के बराबर। किसका? मैक्सिमम और एवरेज का रेशियो। किसके अकॉर्डिंग? गुडरिक के अकॉर्डिंग, गुडरिक फॉर्मूला के अकॉर्डिंग हमारे पास। लेकिन वहीं पर अगर हम बात करें, यही हमारे पास अगर हम बात करें बेस्ड ऑन पॉपुलेशन, तो बेस्ड ऑन पॉपुलेशन में हमारे पास इसी की वैल्यू होती है 2 के बराबर, 2.5 के बराबर और 3 के बराबर। तो पॉपुलेशन हमारे पास अगर पचास हजार से पचास हजार से एक लाख तक हुई तो हमारे पास ढाई का फैक्टर यूज होगा। अगर हमारे पास पॉपुलेशन कम हो गई, कम पॉपुलेशन है तो फैक्टर ज्यादा बड़ा यूज ज्यादा बड़ा यूज होगा। तो पॉपुलेशन जब हमारे पास बीस हजार से बीस हजार से पचास हजार की हो तो ऐसे केस में will be using this factor. और पॉपुलेशन जब ज्यादा बढ़ जाए, पॉपुलेशन जब ज्यादा हो तो ऐसे केस में हमारे पास when it is greater than one lakh, तो ऐसे में हमारे पास हम टू का फैक्टर यूज कर लेंगे। अगर ये सारी बातें हैं किसकी, तो ये है अर्बन एरियाज की, ये है अर्बन एरियाज की। अगर रूरल की बात करेंगे तो रूरल में भी हमारे पास फैक्टर तीन का ही इस्तेमाल होता है, डेली वेरिएशन फैक्टर। तो हमारे पास पूछा किसी भी तरीके से जा सकता है, हमें पता होना चाहिए कि आंसर क्या हो जाएगा इसका 2.5 के बराबर। 1.5 का वेरिएशन फैक्टर जो होता है वो हमारे पास जो है वो हमारे डेली जो डिस्चार्ज होता है, हम उसी मैक्सिमम डे के डिस्चार्ज के जब हम एवरेज कन्वर्जन करते हैं तो वहां से हमारे पास जो है वो मैक्सिमम आवरली डिस्चार्ज का फैक्टर 1.5 के बराबर लग निकल कर आता है। तो अभी हमारे पास अगर गुडरिक फॉर्मूले से पूछा तो 1.8 आता, बेस्ड ऑन पॉपुलेशन पूछता तो कितना आ रहा है 2.5 के बराबर। आंसर क्या हो जाएगा, B is the correct answer. अगला देखते हैं हमारे पास population levels over five decades of a small town are given below. अलग अलग डिकेड्स की पॉपुलेशन हमें दे रखी है और हमारे पास यहाँ पर किसी भी ईयर में कौन से ईयर की दे रखी, 2000 की दे रखी, 2020 की पूछी है। अरिथमेटिक इंक्रीज मेथड से, अरिथमेटिक इंक्रीज मेथड से किसी भी एनथ डिकेड की, एनथ डिकेड की पॉपुलेशन निकालने के लिए हमें पहले तो उसके लास्ट सेंसस का डाटा पता होना चाहिए, plus n number of decades कितने गुजर चुके हैं वहां से लेके जहां तक निकालना उसके बीच में, इनटू दी एक्स बार मतलब एवरेज इंक्रीज कितना हुआ। तो आप जरा देखो यहां से यहां तक पॉपुलेशन बढ़ी कितनी, दो लाख पचास हजार से दो लाख अस्सी हजार, तो बढ़ी कितनी, तीस हजार। दो अस्सी से तीन चालीस हो गई तो बढ़ी कितनी, साठ हजार। तीन चालीस से चार बीस हो गई तो बढ़ी कितनी, हमारे पास ये बन जाएगी अस्सी हजार। और हमारे पास चार बीस से हमारे पास फाइव फोर, अब ये गलत लिखा हुआ है, five four nine zero, five four nine zero नहीं होगा, दिस इज रॉन्ग, ये होगा फोर नाइन्टी, तो ये बनेगा हमारे पास सेवेंटी थाउजेंड। तो जब हम इसको बोलते हैं कि ये हमारे पास एक एवरेज इंक्रीमेंट है, तो हमारे पास ये एवरेज इंक्रीमेंट कितना मान लिया जाएगा, एक बार निकाल के देख लो कितना आ जाएगा। तो जस्ट राइट आउट, तीस हजार और सत्तर हजार एक लाख, एक लाख अस्सी हजार और साठ दो लाख चालीस हजार, तो ये बनेगा हमारे पास दो लाख चालीस हजार डिवाइडेड बाय हमारे पास क्या वैल्यू होना चाहिए, चार वैल्यूज है तो डिवाइडेड बाय फोर, तो ये बन जाए कितना, सिक्सटी थाउजेंड के बराबर एज एवरेज इंक्रीमेंट हमारे पास, मतलब average increase in the population. तो अरिथमेटिक इंक्रीज से कैसे निकालेंगे, पी 2020 का निकालना है तो बनेगा हमारे पास 2020 की पॉपुलेशन चार नब्बे, चार नब्बे के बराबर, और प्लस कितने डिकेड गुजर चुके हैं 2000 के बाद 2010 और 2020, तो दो डिकेड पे बात चल रही है, इंटू सिक्सटी थाउजेंड। आंसर क्या आ जाएगा, सिक्सटी थाउजेंड इंटू टू एक लाख बीस हजार, चार नब्बे है तो चार नब्बे में बीस ऐड करेंगे तो पांच दस और पांच दस का एक लाख छह दस, तो कितना बन जाएगा, C is the correct answer, छह दस would be the correct answer. Answer क्या आ जाएगा हमारे पास, छह दस के बराबर। तो ये हमारे पास एक तरीका हो गया। अगला सवाल पूछा है हमसे, the population of a city in the year 2000 was 82,300. If average percent if average percent increase in population per decade is 35%, the population of the city in the year 2020 estimated Geometrical increase will nearly be. तो जब ज्योमेट्रिकल इंक्रीज की बात चलती है तो पॉपुलेशन कैसे निकाली जाती है? किसी भी एनएथ ईयर में पॉपुलेशन निकालने के लिए बनेगा P naught into one plus R bar by hundred की पावर एन के बराबर। एन होता है या तो नंबर ऑफ ईयर्स की बात कर लो, नंबर ऑफ डिकेड्स की बात कर लो। आर होता है एवरेज परसेंटेज। अगर हमारे पास दे नहीं रखा होता पिछली तरह, पिछली बार की तरह, तो हमें निकालना पड़ता। यहां पर हमें दे रखा है average percent increase in the population per decade is 35%। Per decade की बात चली, किसकी बात चली है? पर डिकेड की बात चली है। सन 2000 में पॉपुलेशन थी 82,300। पूछा गया है पॉपुलेशन इन द ईयर 2020, तो डिकेड कितने हो गए? दो हो गए, ठीक है। और ज्योमेट्रिक इंक्रीज से पूछा है तो हमारे पास ये बनेगा 82,300 इंटू वन प्लस 35 बाय हंड्रेड, ये परसेंटेज के फॉर्म में होगा, की पावर टू। क्यों टू? क्योंकि हमारे पास दो डिकेड की बात चल रही है। तो हमारे पास यहां पर अगर इसको कैलकुलेट करते भी हैं तो this would come out to be as 1.35 का square would come out to be as 1.822 और इनटू कर देंगे अगर हम 82,300 को तो आंसर आएगा 149,991.75 के बराबर, और जो कि है हमारे पास नियर अबाउट 1,50,000 के बराबर। आंसर क्या आ जाएगा हमारे पास? 1,50,000 के बराबर। आंसर सी निकल कर आ जाएगा हमारे पास। डायरेक्ट हमारे पास सवाल जो है वो ऐसे ही बन जाते हैं। एक वाटर सप्लाई डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम दे रखा है for an averagely populated township is to be designed for. तो एवरेजली पॉपुलेटेड टाउनशिप है पहली चीज तो ये, तो हमारे पास इसके लिए water supply distribution system design करना है। अच्छा, किसके लिए डिजाइन करेंगे? मैक्सिमम डेली डिमांड के लिए कर लेंगे क्या? Maximum hourly demand and fire demand के लिए कर लेंगे क्या? एवरेज डिमांड के लिए कर लेंगे क्या? नहीं, हम करते हैं इसको design for design for total draft. किसके लिए करेंगे इसको? टोटल ड्राफ्ट के लिए करेंगे। और टोटल ड्राफ्ट के लिए जब डिजाइन करते हैं तो वहां पर हमें देखना पड़ता है कि ये होता है हमारे पास मैक्सिमम ऑफ, किसका मैक्सिमम होता है? या तो ये होता है हमारे पास कोइंसिडेंटल ड्राफ्ट या फिर हमारे पास मैक्सिमम आवरली डिमांड। इन दोनों में से जो मैक्सिमम होगा उसके बराबर होता है टोटल ड्राफ्ट, और इसी के लिए डिजाइन किया जाता है। कोइंसिडेंटल ड्राफ्ट क्या होता है? ये होता है हमारे पास maximum daily demand plus fire demand.
आई बात समझ में? तो इनमें से जो भी हायर होगा, या तो maximum daily demand and fire demand या फिर maximum hourly demand whichever is higher, उसी के लिए डिजाइन कर देंगे, उसी को क्या कहते हैं, टोटल ड्राफ्ट कहते हैं। तो कोइंसिडेंटल ड्राफ्ट के लिए डिजाइन नहीं करते, ठीक है, बात ध्यान रखिएगा। आंसर क्या हो जाएगा, D is the correct answer. अगला सवाल पूछ लिया है, which one of the following industries the water requirement in kilolitres per unit of the production is very high. तो पेपर इंडस्ट्री में कितना आया था, अभी हमने देखा पेपर इंडस्ट्री में आया था हमारे पास 200 से 400 के बराबर। हमारे पास वहीं पर फर्टिलाइजर इंडस्ट्री में कितना आया, 80 से लेके 200 के बराबर। स्टील इंडस्ट्री में कहां तक जाएगा ये, 100 से लेके 250 तक बराबर। और शुगर इंडस्ट्री में कहां तक जाएगा, 1 से लेके 2 के बराबर। तो हमारे पास ये सब किस में आएंगे, kilolitres per unit of production में आएंगे। इसका प्रोडक्शन टन में होता है, ये टन में जाएगा, ये टन में जाएगा, ये टन में जाएगा, सब टन में जा रहे हैं। तो हमारे पास यहां पर सबसे मैक्सिमम किसका आ जाएगा, पेपर इंडस्ट्री का आ जाएगा। A is the correct answer. ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन पूछा है, the total hardness and alkalinity of a sample of water are 300 mg per litre and 100 mg per litre दे रखी है, किस पे, on the scale of CaCO3 दे रखा है respectively. Then its carbonate and non carbonate hardnesses हमारे पास क्या होगी। देखो पहले तो ये चीज पता होनी चाहिए कि हमारे पास जो कार्बोनेट हार्डनेस होती है इसके बारे में जो बेसिक पता होना चाहिए वो ये कहता है कि किसके बराबर होना चाहिए, हमारे पास minimum of is equal to minimum of alkalinity और टोटल हार्डनेस। जो भी छोटा होगा वही कार्बोनेट हार्डनेस के बराबर होगा। तो अगर हमारे पास यहाँ पर टोटल हार्डनेस और अल्कलिनिटी दे रखी है तो टोटल हार्डनेस है कितना हमारे पास इज इक्वल टू 300 और अल्कलिनिटी कितनी है 100 के बराबर। तो हमारे पास पूछा है कार्बोनेट और नॉन कार्बोनेट हार्डनेस का क्या हाल होगा। एक तो ये चीज पता होनी चाहिए, एक तो ये पता होनी चाहिए कि हमारे पास टोटल हार्डनेस होती है किसके बराबर, total hardness is usually equal to how much, total hardness हमारे पास हो जाएगी हमारे कार्बोनेट हार्डनेस एंड हमारे नॉन कार्बोनेट हार्डनेस की वजह से। तो जब भी कभी हमारे पास सोडियम का प्रेजेंस हुआ, सोडियम का प्रेजेंस हुआ तो हमारे पास ये जो है, अगर ये हुआ तो एनसीएच इसके होने की वजह से जीरो हो जाती है, एनसीएच इसके होने की वजह से जीरो हो जाती है, बात ध्यान रखिएगा। अब बोला है हमारे पास कि इन दोनों में से जो मिनिमम है वो क्या होगा, सीएच होगा। कौन मिनिमम है हमारे पास, अल्कलिनिटी मिनिमम है। तो हमें ये पता है, यहां से इंड्यूस कर सकते हैं कि carbonate hardness is equal to alkalinity is equal to 100 mg per litre.
और हमें ये पता है कि टोटल हार्डनेस दे रखी है जो कि है carbonate hardness plus non carbonate hardness के बराबर। तो ये ऑलरेडी दे रखा है 300 के बराबर, ये आ चुका है 100, तो ये बन जाएगा हमारे पास कितना, 200 के बराबर। NCH is going to be equal to 200 mg per litre के बराबर। क्या इतनी बात क्लियर है? तो CH हो जाएगा हमारे पास 100, NCH हो जाएगा 200, answer is coming out to be A. A हमारा जो है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारे पास, electrical conductivity of water and total hard total dissolved solid are inter related, are inter related the value of EC will be. क्या हमारे पास EC की वैल्यू होगी? तो देखो इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी पता करने का जो तरीका होता है वो होता है 0.65 इंटू हमारे पास जो भी electrical conductivity, sorry electrical conductivity हम पता लगाएंगे यहाँ पर टोटल हार्डनेस, क्या पता लगाएंगे, टोटल हार्डनेस, ठीक है। तो हमारे पास total dissolved solid hardness into total dissolved solids, तो total dissolved solid mg per litre में पता लगाने के लिए सिंपल सा तरीका है कि आप अपनी इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी की जो भी वैल्यू है, इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी की जो भी वैल्यू है कि इसमें माइक्रोमोस पर सेंटीमीटर में निकाल लो, आपके पास जो है वो आपका टीडीएस निकल कर आ जाएगा डायरेक्टली mg पर लीटर में। तो माइक्रोमोस पर सेंटीमीटर की जब हम बात कर रहे हैं तो पर सेंटीमीटर का मतलब अगर हमारे पास डिस्टेंस बढ़ गई इलेक्ट्रोड्स के बीच में, डिस्टेंस बिटवीन हमारे पास इलेक्ट्रोड्स अगर जो हैं, अगर ये बढ़ गई, डिस्टेंस बिटवीन इलेक्ट्रोड्स अगर बढ़ गई तो हमारे पास हमारी इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो टीडीएस पानी का क्या होगा, कम मिलेगा, ठीक है, कम नहीं हो जाएगा, कम मिलेगा। दूसरी चीज हमारे पास, अगर हमारे पास सॉल्ट्स की मात्रा ज्यादा है, सॉल्ट्स की मात्रा ज्यादा है तो आयन ज्यादा होंगे, और आयन ज्यादा मिलेंगे तो इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी की वैल्यू ज्यादा मिलेगी, और ज्यादा मिलेगी तो ये इंडिकेट करेगा कि टीडीएस आपके पानी का ज्यादा है। ये दो बातें ध्यान रखनी है। तो अगर आपके पास इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी किसी पानी की और total dissolved solid are inter related, the value of EC will be, तो हमारे पास हमारी इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी वैल्यू बढ़ेगी तो टीडीएस बढ़ेगा, या टीडीएस बढ़ेगा तो इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी वैल्यू बढ़ेगी। तो हमारे पास EC will increase with the increase in TDS, उल्टा रिलेशनशिप हो नहीं सकता। Decreases initially and then increases with increase in TDS, ऐसा हो नहीं सकता। और increases initially and then decreases increase in TDS, ऐसा भी नहीं हो सकता। हाँ, टेम्परेचर पर जरूर डिपेंड करेगा कि अगर हमारे पास टेम्परेचर बढ़ा।
टेम्परेचर बढ़ेगा तो आयंस की मोबिलिटी बढ़ेगी, आयंस की मोबिलिटी बढ़ेगी तो इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी की वैल्यू हमें जो है वो ज़्यादा मिलेगी, और ज़्यादा मिलेगी तो टीडीएस की वैल्यू भी हमें ज़्यादा मिलेगी। आई क्या बात समझ में? तो ऐसे में हमारे पास बी जो है यहाँ से आंसर होना चाहिए और बाकी जो इन्फॉर्मेशन है वो और आपको ध्यान रखना है। आंसर अगला आता है which one of the following would contain water with the maximum amount of turbidity. तो मैक्सिमम अमाउंट ऑफ टर्बिडिटी के रूप में हमारे पास जो है कहां से मिलेगा? लेक के अंदर अगर हम बात करें तो पानी जो है यहां पर कैसा है? स्टेगनेंट है। स्टेगनेंट पानी है तो इसके अंदर पोल्यूशन मतलब कंटेमिनेशन होने के चांसेस ज्यादा है, कंटेमिनेशन होने के चांसेस ज्यादा है। ठीक है, ओशियंस के अंदर पानी हमारे पास जो है वो सॉल्ट का कॉन्सेंट्रेशन यहां पर ज्यादा है, ये आपको ध्यान रखना है। रिवर्स के अंदर पानी फ्लो करता है तो फ्लो के कारण बनता है टर्बुलेंस। क्या बनता है? टर्बुलेंस। और टर्बुलेंस बनता है तो टर्बुलेंस की वजह से हमारे पास पार्टिकल जो है वो सेटल डाउन नहीं कर पाते, सेटलिंग पार्टिकल की नहीं हो पाती, तो नहीं हो पाती इसलिए वो रैंडम मोशन में रहते हैं हमेशा। और रैंडम मोशन में हमेशा रहेंगे तो रैंडम मोशन में रहने से हमारे पास जो टर्बिडिटी है पार्टिकल्स की वो हमें क्या मिलेगी? ज्यादा मिलेगी, टर्बिडिटी ज्यादा मिलेगी। If you talk about the wells, तो वेल्स के अंदर हमारे पास जो पानी है वो हमारे पास पानी कंप्लीटली क्लियर है, क्लियर वाटर मिलता है, उसके अंदर टर्बिडिटी नहीं मिलती, उसमें ना टर्बिडिटी मिलेगी ना कोई सस्पेंडेड सॉलिड मिलेंगे, कुछ भी नहीं मिलेगा। There can be chances of salts, या फिर हमारे पास हम बात करें तो डिसॉल्व्ड सॉल्ट्स, डिसॉल्व्ड सॉलिड्स की बात कर लेता हूं। सॉल्ट्स होंगे, डिसॉल्व्ड सॉलिड्स के होने के चांसेस हैं, तो वो हमारे पास हो सकता है। आंसर पूछा है टर्बिडिटी के लिए, C is the correct answer. अगला पूछा है presence of E coli bacteria in water indicates that the water is polluted with focal, focal नहीं फीकल है ये, फीकल जो ह्यूमन का वेस्ट होता है उसी को कहते हैं फीकल, तो ये कहलाएगा हमारे पास फीकल डिस्चार्ज। तो हमारे पास ई कोलाई बैक्टीरिया जो होते हैं ये जाहिर सी बात है कहां पाए जाते हैं? हमारे पास इंटेस्टाइन में पाए जाते हैं। किसकी? वार्म ब्लडेड एनिमल की। तो इंटेस्टाइन पाए जाएंगे तो इंटेस्टाइन में से जब हम वेस्ट डिस्चार्ज करते हैं तो फीकल डिस्चार्ज में ई कोलाई बैक्टीरिया मिलेंगे हमारे पास, तो ये बात सही है पानी में पोल्यूशन हुआ है। अगर ई कोलाई मिल रहे हैं तो पानी में फीकल डिस्चार्ज का पोल्यूशन हुआ है, असरजन तो सही बात है। और ई कोलाई ही पैथोजेनिक बैक्टीरिया नहीं, ई कोलाई पैथोजेनिक नहीं होते हमारे पास, ये होते हैं कॉलीफॉर्म होते हैं। क्या होते हैं ये?
कॉलीफॉर्म होते हैं। तो रीजन हो गया गलत और असर्शन हो गया सही। तो ई कोलाई हमारे पास कॉलीफॉर्म होते हैं और इन्हीं को हम क्या कहते हैं? इंडिकेटर माइक्रो ऑर्गेनिज्म। तो इंडिकेटर माइक्रो ऑर्गेनिज्म इन्हें कहा जाता है और इन्हीं की मदद से हम पता लगाते हैं कि हमारे पास पानी में हमारे पैथोजेंस का प्रेजेंस होगा भी या नहीं होगा। तो यहां पर ए सही और आर गलत है। A is true, R is false, answer क्या हो जाएगा? C is the correct answer. अगला सवाल पूछा है हमसे, which of the following determinations are not necessary for raw water from a lake for use as source of supply of water for boiler feed। तो देखो बॉयलर फीड वाटर है तो बॉयलर फीड वाटर को हम क्या करेंगे? बॉयल करेंगे। और बॉयल करने के बाद कहां जाएगा ये? ये हमारे पास स्टीम प्रोड्यूस करेगा किसी इंडस्ट्री के अंदर, ठीक है। तो हमारे पास यहां पर जरा ध्यान समझना, टर्बिडिटी हमारे पास कोई हिंड्रेंस प्रोड्यूस नहीं करेगी किसी भी फिजिकल प्रोसेस के टाइम पे, तो टर्बिडिटी से तो कोई दिक्कत नहीं हमें। बैक्टीरियल काउंट हमारे पास मर जाएंगे बॉइलिंग के टाइम पे, तो हमें उससे भी कोई दिक्कत नहीं है, चाहे कितने भी आए, अपने आप बॉइलिंग के टाइम मर जाएंगे। आयरन हमारे पास एज इट इज रहेगा, एज इट इज रहेगा। क्यों? क्योंकि ये प्रेसिपिटेट तब बनाएगा, precipitate when when oxygen is present, तब जाके ये बनाना चालू करता है क्या? प्रेसिपिटेट फॉर्म। तो इससे भी कोई दिक्कत नहीं होगी हमें। हार्डनेस जो है वो हमारे पास बॉइलिंग होने पर, बॉइलिंग होने पर इसका बन जाता है प्रेसिपिटेट, ठीक है। क्या बन जाता है इसका? प्रेसिपिटेट बन जाएगा। तो प्रेसिपिटेट बनेगा तो ये हमारे पास जो है वो डिपॉजिट होना चालू होता है, डिपॉजिट होता है, इसका इनक्रस्टेशन होता है और ये कॉज करता है हमारे पास स्केलिंग। तो पानी के अंदर जो बॉयलर में डाल रहे हैं उसमें हार्डनेस नहीं होनी चाहिए, हार्डनेस नहीं होनी चाहिए। तो which of the following determinations are not necessary. तो टर्बिडिटी पता करो या नहीं करो कोई मतलब नहीं, बैक्टीरियल काउंट पता करो या नहीं करो कोई मतलब नहीं, आयरन पता करो या नहीं करो कोई मतलब नहीं, हार्डनेस पता जरूर करनी पड़ेगी। तो कौन इसमें से ज्यादा जरूरी नहीं है, वो कौन सा है? ए। हमारे पास वन टू एंड थ्री। अगला सवाल है हमारे पास, क्लोराइड्स शुड क्या होना चाहिए? Chloride should be absent in drinking water. नहीं, क्लोराइड का मतलब क्या होता है? Cl माइनस की बात कर रहे हैं। तो Cl माइनस हमारे पास कहां से मिलता है? Na प्लस Cl माइनस से। तो हम तो ये कह के चलते हैं कि जरूरी तो है, कुछ मात्रा का हमारे पास सोडियम क्लोराइड बॉडी में जरूरी है, salt is basically being required. तो हमारे पास जो है वो chloride should be absent in drinking water, ये तो बिल्कुल ही गलत हो जाएगा, ये तो बिल्कुल ही गलत हो जाएगा। सम कुछ मात्रा तक परमिसिबल है, permissible up to a limit, एक लिमिट तक हमारे पास जो है ये परमिसिबल होगा। और क्लोराइड की वजह से सॉल्टी टेस्ट आता है, यस, ये बात तो सही है, हमारे पास रीजन तो सही है, ये तो सही दे रखा है। अगर ये भी सही होता तो हमें बताना पड़ता कि क्या क्लोराइड हमारे पास, अगर सेंटेंस कुछ भी लिखा होता तो बताना पड़ता कि रीजन सही एक्सप्लेनेशन है भी या नहीं, तो वो वाली चीज अभी बनी नहीं पा रही है हमारे पास। ए हमारे पास गलत जा रहा है, आर हमारे पास सही जा रहा है, A is the correct answer, sorry D is the correct answer. एक और बात ध्यान रखिएगा, क्लोराइड को पानी में पता लगाने के लिए हम टाइट्रेशन से पता लगाते हैं, और टाइट्रेशन से पता लगाते हैं तो मेथड को कहा जाता है क्या, मोहर्स मेथड। क्या कहा जाता है इसको? मोहर्स मेथड कहा जाता है। और इसकी जो लिमिट होती है ये हमारे पास परमिसिबल है अप टू ढाई सौ एम जी पर लीटर, और वहीं पर हमारे पास यही मैक्सिमम परमिसिबल है अप टू थाउजेंड एम जी पर लीटर। तो ये बात जो है वो ध्यान रखिएगा क्लोराइड कंटेंट के लिए। आंसर क्या हो जाएगा? D is the correct answer. ठीक है, स्लाइड मिसिंग है। Which of the following is or are the characteristics of coliform organism? कौन सी कैरेक्टरिस्टिक्स है? देखो कॉलीफॉर्म को पहले तो क्या बोल दिया हमने, इंडिकेटर माइक्रो ऑर्गेनिज्म। इनका जो शेप होता है ये होता है बेसिलस। क्या होता है ये? शेप होता है बेसिलस। ग्राम नेगेटिव ये इनकी टेस्टिंग है, ये इनकी टेस्टिंग है इंडिकेटिंग, इंडिकेटिंग नॉन पैथोजेनिसिटी। ठीक है, परमानेंट लैक्टोज जो है ये इनका फूड है, food for their growth and multiplication. और स्पोर फॉर्मिंग ये जो है ये इनका नेचर है, nature of their of their growth, कि जब ये ग्रो करते हैं तो ये फंगस, जो फंगस जैसे आपने देखा होगा जगह जगह पर फैल जाती है, जगह जगह पर होती है, उसे कहते हैं स्पोर फॉर्मिंग। तो नेचर है इनका, nature of coliform जो कि है होता है हमारे पास non spore forming, non spore forming, ये इनका नेचर होता है। ये ऐसे फैलते नहीं है, एक ही जगह कॉलोनी में ग्रो करते रहते हैं, वहीं के वहीं ग्रो करेंगे तो नंबर ऑफ कॉलोनीज काउंट करना आसान होता है। ठीक है, बात करते हैं तो कौन सी कैरेक्टरिस्टिक्स है इसमें से, बेसिलस भी है, ये ग्राम नेगेटिव भी है, फर्मेंट लैक्टोज भी करते हैं और नॉन स्पोर फॉर्मिंग होते हैं, तो ये वाला ऑप्शन जो है वो इनका गलत हो जाएगा। तो हमारे पास कौन सा वाला सही है, तो वन टू एंड थ्री सही है। आंसर क्या हो जाएगा, C is the correct answer. अगला पूछा है if the methyl orange alkalinity of water equals और एक्सीड्स टोटल हार्डनेस। तो हमारे पास अगर जरा देखो आप, methyl orange alkalinity total hardness से बड़ी है, ठीक है, अगर आपके पास alkalinity is greater than hardness, ठीक है, तो इसका इंडिकेशन क्या हुआ इन दोनों में से हमारे पास मींस क्या कह सकते हैं, means hardness, hardness is less और हार्डनेस छोटा है तो therefore carbonate hardness is equal to total hardness, और कार्बोनेट हार्डनेस टोटल हार्डनेस के बराबर हो गया तो देयरफॉर हमारे पास जो नॉन कार्बोनेट हार्डनेस है will come out to be equal to zero, वो क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। तो अगर आपके पास अल्कलिनिटी आपकी वाटर से ज्यादा बड़ी हो गई तो हार्डनेस खुद, ठीक है, वाटर की हार्डनेस से बड़ी हो गई तो हार्डनेस खुद जो है वो छोटी वैल्यू है, तो कार्बोनेट हार्डनेस उसी के बराबर हो जाएगा, और कार्बोनेट हार्डनेस उसी के बराबर हो जाएगा तो अब हमारे पास बचा ही नहीं, एनसीएच हो ही नहीं सकता, तो एनसीएच के लिए जीरो हो जाएगी। तो हमारे पास पूरी की पूरी हार्डनेस किसके बराबर है, कार्बोनेट हार्डनेस के बराबर है। सूडो हार्डनेस का मतलब क्या होता है, हार्डनेस जो कि हमारे पास हमें सोडियम Na प्लस की वजह से होती है, hardness due to Na plus की वजह से जो हमें फील होती है, hardness due to Na plus की वजह से जो फील होती है उसी को क्या कहते हैं, सूडो हार्डनेस कहते हैं। नॉन कार्बोनेट हार्डनेस किसकी वजह से होती है, हमारे पास क्लोराइड, सल्फेट और नाइट्रेट की वजह से जो हमारे पास हार्डनेस होती है, किसके, कैल्शियम और मैग्नीशियम के। कार्बोनेट हार्डनेस किसके से होगी, CO3 टू माइनस और HCO3 माइनस के से होगी, किसके, मल्टीवेलेंट कैटायन के। नेगेटिव नॉन कार्बोनेट हार्डनेस, ये हमारे पास कोई टर्म नहीं है। आंसर क्या हो जाएगा, B is the correct answer. अगला पूछा है हमसे सवाल, dissolved sulphates, dissolved sulphates and chlorides of calcium and magnesium के बारे में हम क्या जानते हैं। तो देखो अभी हमने पढ़ा क्लोराइड, सल्फेट और नाइट्रेट कैल्शियम और मैग्नीशियम के क्या बताते हैं, तो वो बताते हैं हमारी कौन सी हार्डनेस, हमारी नॉन कार्बोनेट हार्डनेस। कहीं हार्डनेस लिखा है क्या, ये रहा, तो ये वाला ऑप्शन इसी के लिए सही हो जाएगा। पूछा है dissolved bicarbonates of calcium and magnesium, dissolved bicarbonates of calcium and magnesium. तो हमारे पास यहां पर आप ये देखो कि आपको Ca2 प्लस के और Mg2 plus के, क्या किसकी बात चल रही है? Dissolved bicarbonate HCO minus three, ठीक है। अब यहां पर जो है वो थोड़ा सा सोचने की जरूरत पड़ जाएगी क्योंकि दो ऑप्शन हमारे पास अब क्रिएट होना चालू हो गए। तो डिसॉल्व्ड सल्फेट की बात चल रही है हमारे पास SO4 to minus किसका, Ca2 plus और Mg2 plus का, इसकी बात चल रही है। तो हमारे पास यहां पर पानी के अंदर आप जरा सोचने की कोशिश करिएगा कि इनमें से कौन हमारे पास एल्कलिनिटी और सॉफ्टनेस को रिप्रेजेंट करेगा और इनमें से कौन हमारे पास हार्डनेस और कोरोजन को रिप्रेजेंट करेगा। बाकी के बारे में अगर देखें तो अगर हमारे पास फ्लोराइड्स पड़े हुए हैं, किसके पड़े हुए हैं फ्लोराइड्स? फ्लोराइड्स हमारे पास अवेलेबल है सोडियम के। तो ये हमारे पास जो है वो डेंटल हेल्थ क्रिएट करते हैं, जो कि हमारे पास क्या हो सकती है, अगर वन एम जी पर लीटर से कम हुआ फ्लोराइड कंटेंट तो हमारे पास इम्बैलेंस ग्रोथ हो जाएगी बच्चों के दांतों की हमारे पास, और हमारे पास हम कह सकते हैं कि डेंटल कैविटीज बनना चालू हो जाएगी बड़े लोगों के बड़े लोगों के दांतों में। If the value is more than 1.5, 1.5 mg per litre से ज्यादा हुई तो अब हमारे पास दिक्कतें होना चालू हो जाएंगी कि अगर हमें अगर हमें लिमिट थोड़ी सी भी ज्यादा हुई तो दांतों के अंदर बीमारी होना चालू होती है, जिसे कहते हैं डेंटल फ्लोरोसिस। क्या बोलते हैं उसे? Dental fluorosis. और अगर हमारे पास यही वैल्यू जो है वो पांच एम जी पर लीटर से ज्यादा होने चालू हो गई तो that will now be referred as हमारे पास बोन फ्लोरोसिस, बोन डिफॉर्म करना चालू कर देती है। तो ये फ्लोराइड के बारे में पता होना चाहिए। हमारे पास यहां पर अगर हम बात करें कि अगर ऑर्गेनिक मैटर हमारे पास है और वो भी डिसॉल्व्ड ऑर्गेनिक मैटर है तो इस पे बैक्टीरिया ग्रो कर सकते हैं। तो बैक्टीरिया ग्रो करेंगे तो बैक्टीरियल इंफेक्शन होने के चांसेस हैं। तो सी का तो फोर होना चाहिए और डी का टू होना चाहिए। अभी हम कंफ्यूजन वाली बात पे बात ही नहीं कर रहे हैं। डी का टू होना चाहिए, सी का फोर होना चाहिए। तो डी का टू और सी का फोर। अब हम ए और बी के विचार करते हैं कि हमारे पास सल्फेट अगर हुआ या हमारे पास HCO3 minus हुआ, इन दोनों में से सॉफ्टनेस को कौन इंडिकेट करेगा और हमारे पास हार्डनेस और कोरोजन को कौन इंडिकेट करेगा। तो कोरोजन कौन करा सकता है हमारे पास? इफ यू टॉक अबाउट, तो हमारे पास यहां पर जो सल्फेट है, अगर हमारे पास ये सल्फेट और किसी फॉर्म में मान लो कि H2SO4 की बात कर रहे होते, that would have cause H plus हमारे पास would have cause the corrosion हमारे पास क्रिएट कर सकता था। तो रिलेट जो है वो हमें वहां से करना है कि SO4 two minus can lead to corrosion और ये परमानेंट हार्डनेस को रिप्रेजेंट करता है। ये जो है ये हमारे टेम्पररी हार्डनेस को रिप्रेजेंट करता है और HCO3 minus coming out from anywhere हमारे पास हम अगर बात करें तो कार्बोनेट, बाइकार्बोनेट और साथ में OH माइनस, ये तीनों हमारे लिए एल्कलिनिटी का रूप भी बनते हैं। तो हमारे लिए बी को थ्री वाला ऑप्शन देना और ए को वन वाला ऑप्शन देना would be much more appropriate. तो ऐसे में हमारे पास आंसर क्या बनना चाहिए, answer should come out to be D का तो टू है पक्का और सी का हो गया फोर, तो ये वाला सही बैठ गया। और हमारे पास अब होना चाहिए क्या, तो वन एंड थ्री, वन का वन और बी का थ्री, तो यही सही आंसर होना चाहिए। D should be the correct answer, D should be the correct answer. अगला पूछा है हमसे, अलग अलग मेथड के नाम लिए गए हैं हमारे पास, वाटर क्वालिटी और साथ में मेथड ऑफ डिटर्मिनेशन। तो वाटर की कौन सी क्वालिटी को हम कौन सी वाली मेथड से पता करते हैं। विंकलर मेथड जनरली हमारे पास डीओ पता करने के लिए काम आती है, जहां पर हम क्या क्या यूज करते हैं, हम यूज करते हैं यहां पर हमारे पास M N S O four और साथ में हम यूज करते हैं यहां पर अल्कली अजाइड, हमारे पास आयोडाइड अल्कली अजाइड या फिर कह दो अल्कली आयोडाइड अजाइड। और हम इनको यूज करके प्रेसिपिटेट चेक करते हैं। प्रेसिपिटेट अगर हमारे पास बन रहा है, ठीक है, तो उसको हम बेसिकली कहते हैं कि भाई हमारे पास डीओ का प्रेजेंस है। If the orange precipitate present, हम उसमें एच टू एस ओ फोर मिलाकर हम उसको फिक्सेशन कराते हैं, डीओ का फिक्सेशन कराते हैं, और ये कराने के बाद we further go with the titration process, we further go with the titration process. तो टाइट्रेशन प्रोसेस में हमारे पास स्टार्च जो है वो यूज होता है as an indicator, colour indicator, और हमारे पास जो है वो titrant is being basically titrated with it, और हमारे पास जो है पता करते हैं कि पानी के अंदर कितना डिसॉल्व ऑक्सीजन होगा। एक तो ये हो गया, तो डीओ के लिए हो गया विंकलर्स मेथड या मॉडिफाइड विंकलर्स मेथड भी कह सकते हैं। हार्डनेस के लिए अगर बात करेंगे तो हार्डनेस की मेथड को ईडीटीए मेथड भी कहा जा सकता है, which is referred as ethylene diamine tetraacetic acid, जिसमें कि हम एरिक्रोम ब्लैक टी इंडिकेटर ईबीटी की बात करते हैं, और ईबीटी अपना कलर चेंज करता है from the red wine, red wine to solution का कलर चेंज होगा हमारे पास कहां से, कलरलेस में चेंज हो जाएगा। ठीक है, हमारे पास यहां पर if you talk about EDTA method को ओको नाम से जाना जाता है, विच इज रेफर्ड एज क्या, वर्सनेट सोल्यूशन भी कहा जाता है या वर्सनेट मेथड भी कहा जाता है, वर्सनेट मेथड भी कहा जाता है। अगर बात करेंगे हम क्लोरीन, रेसिडुअल क्लोरीन पता करने के लिए तो मेथड बनती है ऑर्थोटोलिडिन टेस्ट। इसके अलावा और भी हमारे पास मेथड बनेगी which is referred as Chlorotex test, Chlorotex test बनता है हमारे पास, और या फिर हमारे पास जो है वो डीपीडी टेस्ट बनेगा हमारे पास, या फिर बात कर सकते हैं स्टार्च आयोडाइड टेस्ट के ऊपर, स्टार्च आयोडाइड टेस्ट के ऊपर। तो हमारे पास ये बाकी जो मेथड्स हैं these are based on the colour matching technique, और हमारे पास स्टार्च आयोडाइड टेस्ट में टेस्ट जो है वो हमारे लिए हमारा टाइट्रेशन बेस्ड मेथड है। हमारे पास if you talk about the chloride method, तो ये हमारे पास कौन सी, मोहर्स मेथड, जहां पर हम हमारा सिल्वर नाइट्रेट को इस्तेमाल करते हैं एज अ टाइट्रेंट। किसको यूज करते हैं? सिल्वर नाइट्रेट को यूज करते हैं एज अ टाइट्रेंट। ठीक है, बात करते हैं यहां पर हमारे पास आंसर क्या हो जाना चाहिए, ए का हो जाना चाहिए टू, तो ये वाले गलत हो गए, और बी का हो जाना चाहिए थ्री, तो ये वाला गलत हो जाएगा। आंसर हो जाएगा ए, ए का टू, बी का थ्री, सी का वन, डी का फोर, आंसर हो जाएगा A. Which one of the following organism is responsible for enteric fever? Enteric fever को एक और नाम से जाना जाता है which is referred as typhoid fever, which is referred as typhoid fever. और टाइफाइड फीवर कह लो या फिर पैराटाइफाइड कह लो, या फिर पैराटाइफाइड कह लो, दोनों एक ही बातें हैं। तो टाइफाइड या पैराटाइफाइड हमारे पास किससे अगर करेगा, सल्मोनेला टाइफी या फिर पैराटाइफी से। तो आंसर तो इसका हो जाएगा बी। ठीक है, हमारे पास ई ई सी एच ओ का मतलब क्या होता है, this is referred as enteric, enteric cyto cyto cytopathic, cytopathic हमारे पास ह्यूमन ऑर्फन वायरस। ठीक है, हमारे पास ये जो है ये gaseous problem, gastro intestinal diseases cause करता है, गैस्ट्रो इंटेस्टिनल डिजीजेस कॉज करता है, ये इसकी खासियत है। एंटअमोइबा हिस्टोलिटिका, तो Entamoeba histolytica is basically again a disease जो कि हमारे पास कौन सी वाली बीमारी होती है, हमारे पास जो है वो एमोइबियासिस की बात चल रही है। तो यहाँ पर भी हमारे पास जो है वो क्या होता है, हमारे पास जो एक्सट्रीम, जो हमारे पास एक्सट्रीम डायरिया होता है, इसकी कंडीशन बन जाती है यहाँ पर। ठीक है, एकिनोकोकस की अगर हम बात करें तो एकिनोकोकस के अलावा और भी बात करी जा सकती है, जैसे कि हमारे पास ड्रैकुनकोलियासिस। तो ये जो है ये क्या होते हैं, ये हमारे पास जो है वो गीनिया वॉर्म डिजीज से रिलेटेड है, वॉर्म से रिलेटेड डिजीज होती है यहाँ पर। तो हमारे पास जो है वो वॉर्म वाली डिजीज एकिनोकोकस के अंदर आ जाएगी, ड्रैकुनकोलियासिस के अंदर आ जाएगी। आंसर तो हमारे पास यहाँ पर क्या हो जाएगा, B should be the correct answer.
अगला सवाल पूछा है हमसे, वाटर और वेस्ट वाटर के पैरामीटर आ गए सारे एक साथ। तो वाटर और वेस्ट वाटर के पैरामीटर आ गए, लिस्ट वन को लिस्ट टू से मैच करवाना है। तो पोर्टेबिलिटी ऑफ वाटर की बात चल रही है, मतलब हमारे पास जो है वो हम पानी को पीने योग्य ड्रिंकेबल की बात कर रहे हैं, ड्रिंकेबल पानी की बात कर रहे हैं। क्लोराइड कंटेंट, रेसिडुअल क्लोरीन और हार्डनेस ऑफ वाटर। तो हार्डनेस ऑफ वाटर के लिए तो ईडीटीए हो जाएगा, रेसिडुअल क्लोरीन के लिए हमारे पास ऑर्थोटोलिडीन टेस्ट हो जाएगा। क्लोराइड कंटेंट के लिए अगर हम बात करें तो हमारे पास अभी हमने पढ़ा मोहर्स मेथड हो जाएगी, और वहीं पर if you talk about the portability portability of water तो ये है हमारे पास microfiltration, this is referred as microfiltration. तो माइक्रोफिल्ट्रेशन में सारी गंदगी बाहर और हमारे पास जो है वो पानी पीने योग्य हमारे पास वहां से कंज्यूम कर लिया जाएगा। तो एमएफ टेक्निक है हमारे पास यहाँ पर जिसको हम पोर्टेबिलिटी ऑफ वाटर चेक करते हैं। आंसर क्या हो जाएगा इसके लिए? फोर वन टू थ्री। तो four one two three D is going to be the correct answer. Clear है बात इतनी? चलिए, तो हमारे पास आंसर हो जाएगा D. Okay, so so thank you very much every one of you for joining in this session. और हम ऐसे ही आगे आपके लिए क्वेश्चंस लेकर आते रहेंगे, आपको जो है वो क्वेश्चन ऐसे ही प्रैक्टिस कराते रहेंगे। मिलते हैं अगले सेशन में, टिल then good bye.